राम आएँगे तो अंगना सजाऊंगी, दीप जला के दिवाली में मनाऊंगी। मेरी झोपड़ी के भाग आज खुल जाएंगे, राम आएंगे।
बड़ी माँ।
हाँ बेटा बोलो।
मैं क्या कह रहा था कि 22 तारीख को अयोध्या चले अपन लोग।
हाँ बेटा, सोच तो हम भी रहे थे जाने को, लेकिन वहाँ पे ना बाईस तारीख को बहुत भीड़ है, अपन लोग क्या करेंगे, दर्शन भी नहीं हो पाएंगे। उसके बाद चलेंगे, बाईस तारीख को नहीं, उसके बाद चलेंगे, तीस वीस के आसपास चलेंगे तो तुमको घुमा लाएंगे।
मम्मी 22 तारीख को चलेंगे ना तो ज्यादा मजा आएगी। पता चला है बहुत भीड़ होने वाली है, बहुत लोग आएंगे, तो अपन लोग भी चलते हैं, दर्शन कराएंगे, घूम भी आएंगे। हम लोग तो कभी अयोध्या गए भी नहीं है।
अच्छा जी, ये किसने कह दिया कि तुम अयोध्या नहीं गए? जब तुम छोटे थे तुम्हारा मुंडन अयोध्या में ही हुआ था। मैं और तुम्हारी नानी दोनों लोग गए थे तुम्हें लेके, लेकिन तुम बहुत छोटे थे तभी गए थे।
तब तो मुझे कुछ पता भी नहीं होगा ना, तो मैं क्या करता वहाँ पे, मुझे तो कोई चीज याद भी नहीं है। अब जाऊंगा ना तो याद रहेगी, इसलिए बोल रहे हैं कि चलो।
अभी जाने वाला नहीं है, बहुत भीड़ है, पता भी नहीं चलेगा कि कहाँ को गए। बाद में चलेंगे, परेशान नहीं हो, दादी भी चलेंगी और जब तक कि वो दादी, बड़ी दादी आ जाएंगी, सब लोग मिलके चलेंगे। हम्म? मम्मा भी आ जाएगी तुम्हारी रोहित।
मुझे मम्मा की याद आ रही है, बड़ी माँ मुझे मम्मा चाहिए।
अरे रोहित, गंदी बात, बिल्कुल गंदी बात। हम मम्मा नहीं है तुम्हारी? अरे हम भी तो मम्मा हैं। आ जाएगी मम्मा, रोते नहीं है। चलो पहले से गरम गरम पराठे खा लेगा मेरा बेटा, इसके बाद फिर घुम्मी घुम्मी करेगा, थोड़ी बैट बॉल खेलेगा। आज तो बड़ी माँ भी खेलेगी साथ में। अरे वाह भाई, मेरा बेटा तो बहुत होशियार है, जल्दी से खा लेता है। और मम्मा आ जाएगी। मम्मा से हमारी बात हुई थी तो बोल रही थी कि रोहित को बोलना हम कल सुबह सुबह आ जाएंगे।
हाँ छोटे, मम्मी सही बोल रही है, तू रो मत, आ जाएगी तेरी मम्मा, चुप हो जा, फिर तेरी मम्मा आ जाएगी, फिर अयोध्या चलेंगे। क्यों मम्मी?
हाँ फिर चलेंगे सब लोग मिलके, और तुमको वहाँ पे ना बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें दिलाएंगे।
चुप हो जा मेरा बेटा, मेरा पुत्रा, मेरा हीरा, चुप हो जाओ, गंदी बात नहीं करते। मेरा बेटा तो बहुत होशियार है, राजा बेटा है। ये हुई ना बात गुड बॉय वाली। अब खाओ जल्दी जल्दी से पराठा।
लक्ष्मी बहू।
जी माँ जी।
वो पापा जी के मिर्च के पकौड़े बन गए?
वो तो हमने जाने कब बना लिए थे।
अरे तो देने क्यों नहीं आई हो? जाने कब से बैठे हैं कि अभी नहीं बने, अभी नहीं बने। लक्ष्मी बहू ने तो आज मिर्च के पकौड़े क्या बीरबल की खिचड़ी बना दी।
अरे माँ जी वो बात नहीं है, हम इन बच्चों के चक्कर में थोड़ा सा बिजी हो गए, इसलिए नहीं आ पाए, आ ही रहे थे। ये रोहित है कि रोने लगा, बोला मम्मा की याद आ रही है। पहले बोल रहा था अयोध्या जाना है, हमने बोल दिया कि सब लोग आ जाएं, बड़ी दादी आ जाए, मम्मा आ जाए, फिर चलेंगे अयोध्या। तो बस रोने लगा, इसी को चुप कराने लगे, इसको भूल गए।
ओ रोहित, तुम रो रहे थे बेटा?
दादी मम्मा की याद आ रही है।
ओ मेरा बच्चा, तुम्हारी मम्मा ना कल आ जाएगी, ठीक है ना?
देखा रोहित बेटा, अब तो दादी ने भी बोल दिया, पक्का आ जाएगी भैया की मम्मा।
लक्ष्मी बहू लाओ तो हमें दे दो मिर्च के पकौड़े, हम पापा जी को दे दे, वो खा लें, उनके फेवरेट हैं।
जी माँ जी बिल्कुल। लो माँ जी, दे दो पापा जी को।
अरे वाह, ये तो बड़े मस्त बने हैं, एकदम करारे करारे, पापा जी को खा के मज़ा आ जाएगा।
करारे करारे तो होंगी, अभी अभी निकाले हैं बस।
चल बेटा एक काम करना, थोड़ा सा बचा के रख लेना, तो गिरधारी मनोहर आएंगे तो वो भी खा लेंगे, उनको भी बहुत पसंद है।
ठीक है माँ जी।
दादी मुझे भी खाना है मिर्च का पकौड़ा।
अरे बेटा तुम छोटे हो, मिर्च का पकौड़ा खाओगे ना तो कानों से धुआं निकल जाएगा।
जो दिया है खाने को वो खाते नहीं बनता है, मिर्च के पकौड़े खाएंगे। चुपचाप पराठे खाओ।
चल ठीक है, एक काम करना, एक एक गिलास दूध दे देना हल्दी वाला डाल के। पूरे दिन गिरते पड़ते उचकते फिरते हैं, जो अंदर का दर्द दर्द होगा ख़त्म हो जाएगा। बच्चे हैं पूरे दिन उचक पचक उचक पचक करते रहते हैं, गिरते फिरते घूमते रहते हैं। लक्ष्मी बहू याद से दोनों को एक एक गिलास दूध हल्दी वाला दे देना।
ठीक है माँ जी दे दूंगी। देने से कोई फ़ायदा नहीं, पीते नहीं है, इतनी परेशान करते, इतना परेशान करते कि बता नहीं सकती हूँ।
कैसे नहीं पिएंगे, अपने सामने खड़े होके पिलाना। दूध नहीं पिएंगे तो फिर क्या होगा? अब बच्चों दूध नहीं पियोगे ना तो बड़े कैसे होगे? छोटे छोटे नाटे बुटके रह जाओगे, सब कोई चढ़ाएगा फिर तुम्हें। दूध पिया करो, पहलवान बन जाओ एकदम से।
ठीक है दादी, मैं तो पी लूंगा, पर छोटे का पता नहीं। भैया झूठ बोल रहे हैं दादी, मैं पी लेता हूँ, भैया नहीं पीते हैं, बोलते हैं छोटे मेरे बदले का भी पी ले।
कोई शैतानी नहीं करेगा, सब अपना अपना दूध पियेंगे, ठीक है?
जी दादी।
जल्दी खाओ, एक एक पराठा दोनों लोगों के लिए है, पूरा पूरा फिनिश करना है, सोच लो।
तो फिर दूध नहीं पिएंगे, एक एक पराठा खाएंगे तो।
बताऊं अभी तुमको, दूध नहीं पियोगे। अभी दादी ने क्या बोला समझ में नहीं आया?
हाँ, फिर बड़ी माँ ना अयोध्या नहीं ले जाएगी दूध नहीं पिएंगे तो। क्यों बड़ी माँ?
हाँ देखो रोहित कितना समझदार है, फिर अयोध्या जाने को नहीं मिलेगा। हम्म, और राम भगवान जी कहेंगे कि ये तो गंदे बच्चे हैं, दूध भी नहीं पीते हैं।
तब तो छोटे दूध पीना पड़ेगा, राम भगवान जी की बात तो माननी ही पड़ेगी। बिल्कुल भैया।
हाँ तो फिर जल्दी जल्दी ये दोनों पराठा खा लो और फिर दूध पियो।
ओके, जो हुक्म मेरे आका।
इतनी देर में आई हो?
अरे पकड़िए बताते हैं।
क्या हुआ बोलो, इतनी देर क्यों लगा दी? उतनी देर से बैठा हूँ, अभी आ रहे हैं पकौड़े मेरे, अभी आ रहे हैं।
गए तो थे आपके पकौड़े लेने, लेकिन रोहित मोहित वहीं बैठे खाना खा रहे थे। तो लक्ष्मी बहू बताने लगी कि रोहित रो रहा था, बोल रहा था मम्मा की याद आ रही है, मम्मा पास जाना है। तो बस उसी को चुप कराने लगे, बात करने लगे उसी से, तो बस थोड़ा सा लेट हो गया।
बच्चा है वो, उसको याद नहीं आएगी तो क्या होगा? बड़े बूढ़ों को तो याद ही आती है अपने माँ बाप की। हम्म, वो तो बच्चा है। तुमसे बोला था कि लक्ष्मी बुला लो सुनता बहू को, लेकिन नहीं, तुम अपने आगे कहाँ सुनती हो किसी की।
आप मुझे तो बोल रहे हैं, उसको समझ में नहीं आ रहा, इतना छोटा बच्चा छोड़ के गई है, हैं कि मेरे बिन कैसे रहेगा वो।
तो चलो अच्छा है, लक्ष्मी बहू कितने अंगे लगा है कि खिलाती पिलाती इतना ध्यान देती है, तो ज़्यादा उसको याद नहीं आती है। नहीं, इतने छोटे बच्चे बिन माँ के कहाँ रहते हैं। चलो आज ही बात करता हूँ सुनता बहू से और उसको बुला लो जल्दी से, बोलता हूँ कि आ जा बेटा।
सही कह रहे हो, अपने लिए नहीं तो रोहित के लिए तो बुलाना ही पड़ेगा। रो रहा था आज, जाने कैसा मुंह बनाया था, हमें तो देख के जाने कैसा लगा। हम भाई बच्चों का दुख नहीं देख सकते हैं।
यही अकल तेरे पहले आ गई होती तो क्या होता हैं? तो यही तो बोल सकती थी कि बेटा जा तो रही है तू, कम से कम रोहित के बारे में तो सोच, वो कैसे रहेगा, या तो फिर उसको भी लेके जा। नहीं तो तेरी अकड़ भगवान ही बचाए।
हाँ आप तो सारा इल्ज़ाम मेरे ऊपर ही डाल दो, सारी गलती मेरी होती है।
अरे भाई तुम घर की मालकिन हो, हुँ? तो इल्ज़ाम तो तुम्हारे ऊपर पड़ेगा ही। कैसे घर चलाती हो, कैसी मालकिन हो बताओ।
हाँ जी।
हाँ बोलो।
पापा जी के लिए दूध लाए हैं, दे दीजिए।
अरे दूध लाना तो हम भूल ही गए थे, सही किया तुम ले आई, लाओ तो।
अरे बेटा, दूध की क्या ज़रूरत है? मुझे दूध मत दिया करो, बच्चों को पिलाया करो दूध, बच्चों को ज़रूरत है, अब मुझे ज़रूरत नहीं है। मनोहर गिरधारी को दूध पिलाया करो, खूब बेचारे बहुत मेहनत करते हैं, दिन रात काम करते हैं। और हाँ, मेरे नाती पोतों को भी दूध पिलाया करो।
उनको दे आई हूँ पापा जी दूध, पी रहे हैं।
अरे आप क्यों परेशान हो रहे हैं? ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सबका दूध आता है, सब पीते हैं सुबह शाम एक एक गिलास। और ये आपका है तो आप भी पीजिए।
हाँ तो लक्ष्मी बहू पीती है कि नहीं पीती है?
हाँ पापा जी, हम भी पीते हैं।
मुझे लग तो नहीं रहा कि तुम दूध पीती हो, क्योंकि जब मैं आया था ना तब तुम थोड़ी बहुत तो मोटी थी, अब तुम बहुत पतली हो गई हो। अरे बेटा, खाने पीने पे ध्यान दिया करो, है ना? कहते हैं खाते पीते रहो तो शरीर अच्छा रहता है। पूरे दिन काम करोगी, खाओगी पियोगी नहीं तो शरीर कैसे चलेगा बताओ?
अरे पहले आप तो खा लीजिए, फिर उसको बताना। वो खूब खाती पीती है, उसके चक्कर में मत पड़ो।
लक्ष्मी बहू, रोहित कैसा है? रो तो नहीं रहा है?
नहीं पापा जी, अब नहीं रो रहा है, अभी थोड़ी देर पहले रो रहा था, पहले बोल रहा था अयोध्या जाना है, हमने बोला अभी नहीं, तीस तारीख तक चलेंगे, अभी बेटा बहुत भीड़ होगी, और बोल दिया हम इन्हें कि मम्मा आएगी तब चलेंगे, बड़ी दादी भी आ जाएंगी। बस रोने लगा, बोला मुझे मम्मा पास जाना है, मम्मा की याद आ रही है।
चलो बेटा, एक काम करना, तुम्हारी भरोसे है, उसको अच्छे से रखना जब तक उसकी माँ नहीं आ रही है, ठीक है ना? उसका अच्छे से ख्याल रखना। मैं क्या बताऊं, सुनता बहू को इतनी पागल है, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। उसको फ़ोन करके बुलाना है, आज फ़ोन करूँगा मैं, तुम भी कर लेना बेटा, बोलना कि आ जाओ, रोहित परेशान हो रहा है।
जी पापा जी।